हाई, वेलकम टो स्प्लेस डेली जहां हम नई नई मुवी रिव्यू और इंटरेस्टिंग स्टोरी एक्स्प्लेन करते हैं आज मैं बाप बेटे की प्यार की एक ऐसी स्टोरी बताऊंगी जो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है वीडियो को लास्ट तक देखना ये स्टोरी जानने के लिए अगर आप इस चैनल में नई हो तो नई नई इंटरेस्टिंग स्टोरी और मुवी एक्स्प्लेनेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए आज की स्टोरी पाप बेटे की ऐसी एक प्यार की स्टोरी है जहाँ अपनी पिता जी के लिए कुझवी कर शकते है रनबीजाई अपनी पापा से बहुत प्यार करता है लेकिन उसके पापा अपनी बिजी स्केडूल के लिए रनबीजाई को टाइम नहीं दे पाता रण्बिजाई के पापा स्वास्तिक नाम से एक श्टील कंपनी चलाता है वो लोग बहुत अमीर है रण्बिजाई बहुत अच्छा लड़का है वो आपने पापा से सबसे ज़्यादा प्यार करता है लेकिन उसके पापा उसको टाइम नहीं दे पाता है इसलिए वो बहुत गुश्य में रहता है रन्बिजाई की पापा का बर्दे था लेकिन उस दिन भी रन्बिजाई की पापा रन्बिजाई को टाइम नहीं देता इसलिए वो बहुत गुश्या हो जाता है रन्बिजाई की बेहन कॉलेज से आकर बहुत सैड थी रनवीजाई उससे पूछता है कि क्या हुआ फिर वो रनवीजाई को बताती है कि कॉलेज में कुछ लड़के उसे तंक किया ये शुनकर रनवीजाई बहुत गुशा हो जाता है और अपनी बंदूग को लेकर कॉलेज चला जाता है कॉलेज में जाकर बढ़ा होके अपनी घर बापस आता है लेकिन बापस आके भी उसके पापा उसको टाइम नहीं दे रहा था क्योंकि उसके पापा बहुत बिजी था। इस बात से रनवी जय्याई बहुत गुश्रा और अपसेट हो जाता है। फिर वो एक पार्टी में चला जाता है रनवी ज गितनजली को देखता है और गितनजली का देखकर ही रनवीजय उसके प्यार में पढ़ जाता है वो गितनजली से शादी करने के लिए पूछता है गितनजली पहले तो सौक थी लेकिन फिर गितनजली शादी के लिए मान जाती है रनवीजय बहुत एकसाइटेड होके अपनी पापा के पाश आता है बोलने के लिए लेकिन उसके पापा तब भी विजी था और उसके पापा भी खुश नहीं था कि रन्बिजाई शादी करने वाला है उसके पापा को पूछे विना ही फिर रन्बिजाई गितनजली को लेकर अमेरिका बापस चला जाता है रन्बिजाई बाद रन्विजय को पता चलता है उसकी पापा के ऊपर किशी ने एटाप किया रन्विजय बहुत चिंता में पढ़ जाता है रन्विजय इंडिया आके अपनी पापा को हॉस्पिटल में देखके बहुत तूट जाता है रन्विजय ढूंडने लगता है कि कौन उसके पापा को मारना चाता है फिर रन्विजाई पंजाब जाता है जहां उसकी दादा जी की घर है वहां जाका रन्विजाई अपनी कुछ कजन्स को ले आता है अपनी पापा की रक्सा करने के लिए रन्विजाई बहुत चाला की शे एक बड़ी डावल भी एरेंज करता है उसकी पापा की सवी लोग शोच रहा था कि रन्बिजाई बहुत एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा कर रहा है लेकिन रन्बिजाई को लग रहा था कि कोई फिर से कोशिश करेगा उसको पापा को मारने के लिए और वैसा ही हुआ एक दिन फिर से एटाक हो गया लेकिन उस दिन रन्बिजाई की प पता चल जाता है उसकी बेहन की पती पॉपाटी के लिए रन्विजाई की पापा को मारना चाहता है रन्विजाई उसकी बेहन की पती को मार देता है अपने हाथोशे फिर रन्विजाई ढूनने में लग जाता है कि मास्टर माइंड कौन है एक दिन रन्विजाई को पता चल लेकिन तब तक जमाल जा चुका था वहाँ पर बहुत फाइट होता है वह जमाल की शारे गुंडे को मार देता है अकेले ही और रन्विजाई बुरी तरह घायल हो जाता है हॉस्पिटल में एड्मिट करने के बाद पता चलता है कि रन्विजाई की हार्ट बहुत डैमेज हो गया है उसे हार्ट टैंस्प्लैंट की जरूरत है वह लोग हार्ट ढूंड रहा था तब ही एक हार्ट डोनर मिल जाता है रन्विजाई की जब हार्ट टैंस्प्लैंट होता है सक्सेस्फुली तब रन्विजाई की पास एक लड़की आती है वह कहती है रन्विजाई को जो लड़की के प्यार में पढ़ जाता है और गितनजली के ऊपर चीट करता है जब गितनजली को ये बात पता चलता है गितनजली बहुत गुश्चा हो जाता है रनबीजाई गितनजली से माफ ही मांगता है कहता है मैंने इतनी लोगों का खून किया फिर भी तुमने मुझे कर दो मैंने तुम पर चीट किया इवेंचुली गितंजली उसे माफ कर देती है फिर रनभी जय उस लड़की के साथ ब्रेक अप कर लेता है और फोकस करता है कि कौन उसके पापा को मारना चाहता है फिर उसको पता चलता है कि जमाल किसी दूसरी कंट्री में चला गया है फिर रनभी जय जमाल से कहता है सब कुछ भूल के गले लग जाने के लिए वो जमाल को अपने पौपाटी का हिश्चा देगा लेकिन जमाल बहुत गुश्चा था उसे पूरा स्वास्ति कंपनी चाहिए था फिर वो दोनों लड़ाई करता है और रनभी जय जमाल को अपने हातो से गला काट के मार देता है रनभी जमाल को मारने के बद जब घर आता है अपनी पापा से बोलने के लिए कि उसने मार दिया जो उसके पापा को मारना चाहता था उसके पापा बहुत गुश्चा हो जाता है उसके पापा उसे बताता है कि उसे कैंसर हो गया है और वो अब 6 म पहने तक ही बचेगा रनबी जाए बहुत अपसेट हो जाता है और उसके पापा उसके उपर गुश्या रनबी जाए अपने पापा से एक्स्प्लेन करने की कोशिश करता है कि वो जो भी किया अपने पापा को प्यार करता है इसलिये किया अपने पापा को बचाने के लिए ल वो कहता है बच्पन से उसने उसके पापा को आइडल माना है वो सबसे ज़्यादा अपने पापा से प्यार करता है लेकिन उसके पापा उसे कभी भी टाइम नहीं दिया ना आज ना बच्पन में ना कभी फिर वो अपने पापा से कहता है एक गेम खेलने के लिए जहाँ वो और उसके पापा रन्बिजाई का फिर उसके पापा राजी हो जाता है वो अपने पापा से कहता है आपको कुछ नहीं करना आप बस पापा पापा करोगे बाकी के एक्टिंग में करूंगा फिर उसके पापा उसे पापा पापा कहता है और रन्बिजाई अपनी पापा की एक होता है कि वो कितने टेरवल फादर था उसने अपने बेटे को कभी भी वक्त नहीं दिया फिर उसके पापा रियलाइज करके उसे गले लगा लेता है और उसे माफ कर देता है रनविजाई भी अपनी पापा को माफ कर देता है रनविजाई को बहुत खुशी होता है कि आखिर उसके पापा उसे गले लगा लिया उसे टाइम दे रहा है रनविजाई ने इतने लोगों को मारा उसने अपनी कजन भाई जमाल को भी मार दिया इसलिए गितनजली नहीं चाहती थी कि उसके बेटे भी अपनी बाप की तरह ही निकले इसलिए वो अपने बेटों को लेकर अमे गितनजली से प्रामिश किया था कि वो कवी गितनजली को धोका नहीं देगा लेकिन फिर भी उष ने गितनजली को धोका दिया वो गितनजली के साथ चीट किया फिर भी गितनजली ने माफ कर दिया उशे अगर आप होते तो आप क्या करते क्या आप लोगों को लगता है कि र